मैंने गृह राज्य विभाग में कोई फ़ाइल नहीं है नित्यानंद राय जी। अरे आनंद लीजिए ना तो आप कहाँ बिहार के राजनीति के चक्कर में पड़े। यही मुख्यमंत्री बनने में आपने भाजपा को एक्सीडेंट करा दिया। जिसका जितना बड़ा राजनीतिक समझदानी होगा उतना ही समझ में आएगा। और क्या है, गिरिराज सिंह में नहीं ताकत है? इतना ताकत, एक ताकतवर बयान देते हुए नहीं बन सकते हैं नेता।
चौबीस पच्चीस में ज़ीरो पे आउट करने की बात करें महागठबंधन को।
अरे वो तो पंद्रह में भी आउट किए हैं, वो तो इतिहास दोहराता है, चिंता मत करिए।
नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अविनाश। बिहार भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी बने, उसको लेकर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने खूब तारीफ भी की और उन्होंने साफ तौर पर यह भी कहा कि अब सम्राट चौधरी को बड़ा कमान मिला है और भाजपा पार्टी में किसी को पद नहीं मिलता, दायित्व मिलता है। और इसको लेकर उन्होंने ये भी कहा कि सम्राट चौधरी आगे कमान बखूबी बिहार में संभालेंगे। और जिस तरीके से सदन की बात याद दिलाई, उन्होंने ये कहा कि तेजस्वी प्रसाद यादव सही कहे थे कि ना तो वो सीएम बनेंगे और ना ही मुख्यमंत्री पीएम बनेंगे। इसी को लेकर जब सवाल किया गया JDU MLC Neeraj Kumar से, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिसको जितना राजनीतिक समझ में है उतना ही वो बोलेंगे। नित्यानंद राय जी अपने विभाग में जाके देखिए क्या कुछ कह रहे हैं JDU MLC Neeraj Kumar, आप सबसे पहले उनकी इस बयान को देखें।
जिसका जितना बड़ा राजनीतिक समझदानी होगा उतना ही समझ में आएगा। अरे बिहार मॉडल से परेशान आप हैं, जो महागठबंधन ने आकार रूप लिया और महागठबंधन का जो नेतृत्व माननीय नीतीश कुमार जी ने जो आकार रूप दिया, तब परेशान का है? फ़ाइल उल नहीं मिलता है क्या? मैंने गृह राज्य विभाग में कोई फ़ाइल नहीं है नित्यानंद राय जी। अरे आनंद लीजिए ना तो आप कहाँ बिहार के राजनीति के चक्कर में पड़े। यही मुख्यमंत्री बनने में आपने भाजपा को एक्सीडेंट करा दिया।
2025, 24 और 25 में सुपड़ा साफ हो जाएगा। सम्राट चौधरी को जन जन का नेता बता रहे हैं।
ऐसा वो तो, वो तो भारतीय जनता पार्टी का अंदरूनी मामला है ना। अब प्रेम कुमार जी में कौन में, में, अथी गलत है? प्रेम कुमार जी आज से हैं, सतहत्तरे से एमएलए हैं, नंद किशोर जी आज से एमएलए हैं, उस समय क्षमता नहीं है। अरे भाजपा में क्षमता वाले नेता नहीं हैं, ये सब मार्गदर्शक मंडल में चले गए। और क्या है, गिरिराज सिंह में नहीं ताकत है? इतना ताकत, एक ताकतवर बयान देते हुए नहीं बन सकते हैं नेता। भाई हिंदू मुसलमान करने वाला डीएनए हो राजनीति का, और तब उनको नहीं जिम्मेवारी मिला जाए, राधा मोहन सिंह को जिम्मेवारी नहीं मिला जाए, और सुनी चौबे को नहीं मिले, तब मैंने ये सब तबला बजाने के लिए आए हैं भाजपा में।
चौबीस पच्चीस में ज़ीरो पे आउट करने की बात करें महागठबंधन को।
अरे वो तो पंद्रह में भी आउट किए हैं, वो तो इतिहास दोहराता है, चिंता मत करिए।
तो आपने उस वीडियो को देखा जिसमें साफ तौर पे JDU MLC Neeraj Kumar ने कहा है कि नित्यानंद राय अपने गिरिराज फाइल को उठाकर देखे, फाइल नहीं बचा। और ये भी कहा कि जिनको जितना राजनीतिक समझ है उतना ही बोलेंगे। जिस तरीके से भाजपा में पहले भी जो प्रदेश अध्यक्ष थे और जो बड़े प्रदेश अध्यक्ष हैं वो अब भाजपा में केवल क्या तबला बजाने के लिए रहे हैं। और जिस तरीके सम्राट चौधरी को लेकर उन्होंने कहा कि सम्राट चौधरी जो अब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बने हैं, उन्हें जिम्मेवारी मिली है, वो संभालेंगे और 2024 में जो क्या कुछ होगा उसको लेकर भी उन्होंने बड़ा बयान दिया है और ये भी कहा है कि समय बताएगा कि 24 और 25 में क्या होगा। इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फेसबुक पेज को भी फॉलो करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।